हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल EDU TERRA में। आज आपके लिए PLAYING WITH NUMBERS जो चैप्टर 3 है उसका EXERCISE 3.1 हम लोग इस वीडियो से सीखेंगे। ठीक है, बहुत मज़ा आएगा और वीडियो को आपको पूरा देखना है, ठीक है। और इसके अंत में एक होमवर्क भी दिया गया है जिसको आप सॉल्व करेंगे और उसका आंसर अपने नाम के साथ वीडियो में कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे देंगे। ठीक है, सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर लिखकर बताएंगे और मैं एक एक बच्चे को सभी को रिप्लाई करूंगा कि आपका आंसर सही है या गलत है। तो वीडियो पूरा देखिए और EDU TERRA जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग exercise 3.1। Let's start to learn something new.
So PLAYING WITH NUMBER exercise 3.1. So students, before starting the exercise 3.1, we should understand about two things. Number one is factors, because uh, factors are very important. जब आप फैक्टर्स जानेंगे तभी EXERCISE 3.1 कर पाएंगे। तो देखिए फैक्टर्स की बात हम लोग करेंगे यहाँ पे, और फैक्टर्स हो गया ये, और मल्टीपल्स। ओके, तो थोड़ा सा थोड़ा सा बता देता हूँ। फैक्टर्स मतलब है कि उसे कौन-कौन से नंबर डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, या ऐसे दो टुकड़े उसके करिए या आप तीन टुकड़े करिए और उन सभी का मल्टीपल जो है उसके बराबर हो जाए, तो वहाँ से भी आप फैक्टर्स निकाल सकते हैं, पता कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, मान लीजिए वो एग्जांपल 6 है, तो आप 6 को क्या लिख सकते हैं, 1 इंटू सिक्स, तो इस 6 का फैक्टर 1 भी हो गया और 6 भी हो गया। लेकिन एक बच्चा कह रहा है नहीं सर 2 इंटू थ्री लिख दें तो, सो उसका फैक्टर बढ़ गया, देखिए 1 हो गया, 2 भी हो गया, 3 भी हो गया और 6 भी हो गया। और कुछ लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। तो फैक्टर 6 के क्या बन गए, 6 के फैक्टर हो गए 1 2 3 एंड 6। यानी ये जो फैक्टर्स हैं ये इस 6 को कंप्लीटली डिवाइड कर सकते हैं।
एग्जैक्टली डिवाइड करेंगे। यहाँ आप चाहें तो देख सकते हैं, देखिए सिक्स है, वन से डिवाइड किया, वन सिक्स जा सिक्स, कैंसिल हो गया। अगर आप टू से डिवाइड करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, ये भी कट गया। और अगर आप थ्री से करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, ये भी हो गया, सिक्स वन जा सिक्स हो गया। तो ये फैक्टर्स होते हैं। फैक्टर्स कभी भी नंबर से ग्रेटर नहीं होता, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए सबसे बड़ा फैक्टर क्या है, सिक्स, और वो नंबर क्या है, सिक्स है। यानी फैक्टर्स हमेशा या तो नंबर के बराबर होंगे या उस नंबर से छोटे होंगे। ठीक है, क्या होगा, फैक्टर्स हमेशा या तो नंबर के बराबर होंगे या फिर उससे छोटे होंगे। तो अब आइए हम लोग चलते हैं मल्टीपल्स पे। मल्टीपल्स के बारे में भी आपको बता दें, मल्टीपल्स फैक्टर्स हो गया, अब मल्टीपल्स। तो यहाँ मैं हेडिंग लिख देता हूँ मल्टीपल्स, उसको थोड़ा समझ लेते हैं। मल्टीपल्स, मल्टीपल्स सिंपल बना हुआ है मल्टीप्लाई से। क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई, बस और कुछ नहीं करना है। तो मल्टीप्लाई का मतलब सिंपल मल्टीप्लिकेशन टेबल्स। ठीक है, जैसे आपको टू के मल्टीपल्स लिखने हैं तो देखिए टू के मल्टीपल्स क्या होंगे, क्या करना पड़ेगा आपको, मल्टीप्लाई करते जाइए, आपको फैक्ट इसके मल्टीपल्स मिलते चले जाएंगे। जैसे two into one two, two into two four, two into three six, two into four eight. तो इसी तरीके से क्या है, जितना चाहे वहां तक आप निकाल सकते हैं मल्टीपल्स, सिंपल मल्टीप्लाई। तो ये जो सारे हैं ये मिल रहे हैं ना, ये टू फोर सिक्स एट, ये टू के मल्टीपल हैं। ऐसे ही थ्री के लिखेंगे तो थ्री के भी बन जाएंगे, फोर के भी बन जाएंगे। तो अब हम लोग शुरू करेंगे अपनी EXERCISE 3.1. आइए चलते हैं EXERCISE 3.1 पे। यहाँ मैं लिख देता हूँ EXERCISE 3.1. तो पहले क्वेश्चन में देखिए हमारे पास ढेर सारे पार्ट हैं, करीब eight to nine parts. One two A B C D E F G H I. तो मैं आपको दो तीन पार्ट बता दूंगा और आपका सॉल्यूशन बाकी अपने आप कर पाएंगे, हिंट मिल जाएगी। देखिए क्वेश्चन नंबर वन ए, ए है आपका ट्वेंटी फोर। क्या लिखना है आपको इसके फैक्टर्स। तो आइए फैक्टर्स यहाँ हम लोग थोड़ा सा अच्छे से और जल्दी से। तो पूरे वीडियो में ध्यान से देखिए और आपको बहुत जल्दी से इसका आंसर मिल जाएगा। तो 24 को आप क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप वन इंटू ट्वेंटी फोर। भाई और क्या लिख सकते हैं 24 को, टू इंटू ट्वेल्व। और क्या लिख सकते हैं 24, थ्री इंटू एट भी तो लिख सकते हैं। और क्या लिख सकते हैं बोलिए, फोर इंटू सिक्स। और कुछ लिख पाएंगे नहीं। सो यहाँ आंसर क्या बना, फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ 24। 24 के फैक्टर्स क्या बन जाएंगे, देखिए ये बना 1, सीक्वेंस में लिख दीजिए 2 3 4, अब 4 के बाद 5 नहीं है, 6 8 12 24। तो ये हो गया 1 2 3 4 6 8 12 24, ये आपका आंसर हो गया। ओके, आइए चलते हैं हम लोग इसके बी पार्ट को भी देख लें। तो चलिए बी पार्ट देख लेते हैं फटाफट। यहीं पर बी, बी है हमारा 15। तो 15 को आप कैसे लिखेंगे, 15 तो बहुत सिंपल है। 15 लिख सकते हैं आप 1 इंटू फिफ्टीन, और 15 लिख सकते हैं आप 3 इंटू फाइव। तो फैक्टर्स क्या हो गए, फैक्टर्स ऑफ, फैक्टर्स ऑफ 15 क्या बन गए आपके, फैक्टर्स ऑफ 15, 1 1, देखिए ये 1 3 5 एंड 15, 1 3 5 एंड 15, ये हो गया आंसर। आइए जल्दी से हम लोग चलते हैं, एक और पार्ट बता देता हूँ आपको, डी, डी पार्ट पे चलें। चलिए डी पे चलते हैं। डी, तो यहाँ डी ले लिया। डी क्या है हमारा, डी इज 27। तो 27 को आप क्या लिखेंगे, 27 इक्वल्स टू 1 इंटू ट्वेंटी सेवन। पहले आप 1 इंटू ट्वेंटी सेवन वाला मतलब 1 इंटू जरूर लिखिए, फिर 27 3 9 जा, और कुछ लिख सकते हैं आप, बोलिए। सो फैक्टर्स ऑफ 27 लिखिए, 1 3 9 27। तो इसको ऐसे लिखेंगे, फैक्टर्स ऑफ 27 क्या बन गए, 1 3 9 27, ये हो गया आंसर। अब ई ट्वेल्व है, सिंपल है, बहुत आसानी से आप कर स-, कर पाएंगे। एफ और देख लीजिए, अच्छा एफ, देखिए एफ क्या नंबर है, ट्वेंटी। तो ट्वेंटी को क्या लिखेंगे हम लोग, ट्वेंटी इक्वल्स टू पहला काम वन इंटू ट्वेंटी, फिर और क्या लिख सकते हैं, टू इंटू टेन, फिर और क्या लिख सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं, नहीं, सो फोर इंटू फाइव, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो फैक्टर्स क्या मिल गए आपको उसके, चलिए फैक्टर्स ढूंढ लेते हैं हम लोग, one two four five ten and twenty. तो यहाँ लिख दीजिए ऐसे फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी, क्या बना आपका, one two four five ten twenty. तो अगर ये पसंद आ रहा हो तो आप हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि कोई भी वीडियो आपकी क्लास का इसमें आए तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और कमेंट करके बताइए, ठीक है, जो भी पार्ट्स मैं छोड़ दूंगा उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और अपना नाम लिख देना है जिससे मुझे पता चल सके। तो अब चलते हैं हम लोग एक और पार्ट आपको बता देते हैं, एच। तो देखिए एच, एच है ट्वेंटी थ्री, एच को मैं जानबूझकर ले रहा हूँ, एच है आपका ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री, अब ट्वेंटी थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, वन इंटू ट्वेंटी थ्री, और आप कुछ नहीं लिख पाएंगे। तो फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी थ्री क्या हो जाएगा, फैक्टर्स ये हो जाएंगे केवल वन एंड ट्वेंटी थ्री, ये हो गया आंसर। और ले लें आई, तो आइए एक और कर लेते हैं आई। आई जो नंबर है थर्टी सिक्स है, ये थोड़ा बड़ा है, इसमें आपको ज़्यादा आंसर लिखने पड़ेंगे। तो पहला आंसर वन इंटू थर्टी सिक्स, फिर thirty six equal to two into eighteen, thirty six equal to three into twelve, और भी होगा, हाँ भाई और भी होगा, thirty six equals to four into nine, और बोलिए फाइव नहीं, सिक्स तो हो सकता है ना। So thirty six equal to six into six, अब नहीं होगा। So factors of thirty six, factors of thirty six देखिए वन टू थ्री फोर सिक्स, फटाफट, अब ये सिक्स दोबारा नहीं लिखेंगे, nine twelve eighteen and thirty six, one two three four six nine twelve eighteen and thirty six. तो ये वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा, और अगर आपको किसी और लेसन का वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। जो ये EDU TERra है ये आपको पूरी हेल्प करेगी। देखिए यूट्यूब में जाइए, EDU TERRA को आप टाइप कर दीजिए, edu space T E R R A, और उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे चलें, तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। लिखा सबने टू का ए, तो आइए मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। टू ए क्या नंबर था वो, फाइव। तो क्या लिखेंगे हम लोग, फाइव इंटू वन, ये मिल गया आपको फर्स्ट। फिर फाइव इंटू टू क्या मिल गया आपको, टेन। फाइव इंटू थ्री क्या मिल गया, फिफ्टीन। फाइव इंटू फोर क्या मिल गया आपको, ट्वेंटी। फाइव इंटू फाइव क्या मिल गया आपको, ट्वेंटी फाइव। तो आंसर आपका क्या बन गया, फर्स्ट फाइव। तो ये बन गया five, ten, fifteen, twenty and twenty five. Okay, ये देखिए ये आपका हो गया आंसर। आया ना मजा? सो पूरा वीडियो ध्यान से देखो, आपको सारे क्वेश्चन बहुत आसानी से समझ में आने वाले हैं। ओके, तो आइए अब एक और पार्ट बता देते हैं आपको, बी बता दें। बी नंबर इज एट। चलो लिखो अपनी अपनी कॉपी में। फर्स्ट फाइव लिखना है तो पांच बार मल्टीप्लाई कर दो। देखो ऐसे एट इंटू वन, क्या करेंगे हम लोग, एट इंटू वन कर देंगे, करिए तो क्या बन गया एट। फिर एट इंटू टू ये क्या बन गया सिक्सटीन। एट इंटू थ्री क्या बन जाएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। Then eight four यानी एट इंटू फोर क्या होगा थर्टी टू। अब एट फाइव जा, एट की टेबल तो सबको आती होगी, एट फाइव जा फोर्टी। वेरी गुड। तो क्या आंसर मिला आपको, आंसर हो गया eight, sixteen, twenty four, thirty two and forty. Okay, ये हो गया आपका आंसर। तो देखिए जब आप YouTube पर जाएंगे चैनल पे तो आप वहाँ पे ऐसे भी टाइप कर सकते हैं EDU स्पेस और उसके बाद आप क्या लिखेंगे T E R R A. Okay, आपको इस पे बहुत अच्छे अच्छे वीडियो मिलेंगे, तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर बेल आइकन होगा, उस बेल आइकन को भी प्रेस कर देना है, ठीक है। अब सी पार्ट मैं आपके लिए होमवर्क छोड़ देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ सी पार्ट के लिए लिख देता हूँ क्या, सी होमवर्क। और इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, होमवर्क। और कमेंट बॉक्स में आपको क्या करना है, अपना नाम भी लिख देना है, ठीक है, जिससे कि हमें पता चल सके कि किसने किसने सॉल्व करके अपना नाम लिखा है। तो क्वेश्चन नंबर 3 मैच द फॉलोइंग है, वो आप अपने आप कर लीजिए, सिंपल सी लाइनें ड्रॉ करनी है। अब एक लास्ट क्वेश्चन नंबर 4, तो पहले मैं यहाँ एक बार लास्ट में लिख देता हूँ एक्सरसाइज। देखिए ये एक्सरसाइज का हमारे EXERCISE 3.1 और इसका हमारा ये होगा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। समझ में आ रहा होगा सभी को। Find all the multiples of 9 up to 100। लिख दूं? चलिए लिख देता हूं। फाइंड ऑल द मल्टीपल्स, देखिए ऑल द मल्टीपल्स, मल्टीपल्स बताना है, ध्यान से सुनिए, मल्टीपल्स ऑफ 9 अप टू 100। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए, आपको क्या करना है, 9 के मल्टीपल्स बताने हैं। मल्टीपल्स मैंने बताया था क्या होते हैं, मल्टीपल्स मतलब मल्टीप्लाई। तो आपको 9 में ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करते चले जाना है कि वो जो आंसर आए वो 100 से बड़ा नहीं होना चाहिए, अप टू 100 है ना। तो आइए सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। आंसर 9 की टेबल सब लोग लिखिए। 9 वन जा 9, 9 टू जा 18, 9 थ्री जा 27, 9 फोर जा 36, 9 फाइव जा, कौन बताएगा, 45, 9 सिक्स जा, ओके, 9 सेवन जा, बोलिए, ओके वेरी गुड, 9 एट जा 72, 9 नाइन जा 81। देखिए अभी 100 से कम ही है, अब इधर लिख देता हूँ। 9 टेन जा 90, अभी भी कम है। अब एक बार और लिखते हैं 11 की टेबल वाला, 9 11 जा यानी 11 9 जा 99। अब देखिए हम लोग 100 के पास पहुंच गए। अगर आप अगली टेबल लिखते हैं 9 इंटू ट्वेल्व तो ये क्या हो जाएगा 108, एंड 108 इज, ये क्या बन गया आपका, ग्रेटर तो हम इसको क्या करेंगे, नहीं लेंगे। तो हमारा क्या आंसर बनेगा? तो देखिए यहाँ मैं आंसर लिख दूं, आंसर हो गया हमारा nine, eighteen, twenty seven, thirty six, forty five, fifty four, sixty three, seventy two, eighty one, ninety and ninety nine. Okay, तो अब आपको होमवर्क दिया जा रहा है एक क्वेश्चन, और होमवर्क का सब लोग हमें कमेंट बॉक्स में आंसर लिखकर बताएंगे। चलिए आइए एक होमवर्क दे देते हैं। ये आ गया आपका होमवर्क, होमवर्क, ठीक है, अपने नाम के साथ आप इसका आंसर हमें बता देंगे। चलो एक ही क्वेश्चन देते हैं। क्या करना है आपको, write all the factors of, छोटा नंबर देता हूं मैं, फैक्टर्स ऑफ सेवन। ओके, आपको, आपको क्या करना है, कमेंट इन, ठीक है, कमेंट इन दिस वीडियो। आपको क्या करना है, कमेंट योर आंसर लिख देते हैं, कमेंट योर आंसर, ठीक है, comment your answer with name, अपने अपने नाम के साथ आपको कमेंट में इसका आंसर बता देना है। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको ये बहुत हेल्पफुल होगा और आप चारों क्वेश्चन बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू, और हम लोग मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए आपको लिख देता हूँ थैंक यू, ओके। और आपको अगर किसी लेसन का वीडियो चाहिए होगा तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए, और EDU TERRA जो है आपको उसका भी वीडियो लेसन प्रोवाइड करेगा, जिससे आपको बिल्कुल रियल क्लास की फीलिंग होगी और आपको लगेगा कि आप स्कूल में बैठ के टीचर के साथ पढ़ाई कर रहे हैं। ठीक है, चलिए EDU TERRA, thank you, bye bye.